दोस्तों, जब भी हम कभी गार्डन में पौधे लगाते हैं और हरा भरा पौधा जब अचानक से सूख जाता है तो हमें बहुत दुख होता है। साथ में हम समझ नहीं पाते कि आखिर ये पौधा क्यों सूख गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे गार्डन में लगा हुआ ये अमरूद का प्लांट कल तक बिल्कुल हरा था और आज यह बिल्कुल पूरी तरह से सूखने लगा है। तो अगर आपको भी इस तरह से प्रॉब्लम आती है तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ हाइड्रोजन परॉक्साइड के बारे में, जो आपके मरते हुए पौधे को भी बचा सकती है, पौधे को सूखने से बचा सकती है। साथ में मैं आज आपको बताऊंगा कि ये जो तीन परसेंट हाइड्रोजन परॉक्साइड का सॉल्यूशन है, इसे कैसे गार्डन में लगे हुए पौधों में इस्तेमाल करना है, इसके क्या फ़ायदे हैं, साथ में इससे आपके पौधों को क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, पूरी जानकारी आपको आज के वीडियो में मिलेगी। और इस वीडियो को देखने के बाद आपके गार्डन में लगे हुए पौधे ना ही मरेंगे और ना ही सूखेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। जैसा कि आपको मालूम है, देखिए यहाँ पे ढेर सारे फ्रूट प्लांट लगे हैं और अक्सर ये जो प्रॉब्लम है इस तरह से पौधा सूखने की, ये फ्रूट प्लांट में ज़्यादा आती है, जो कि निमेटोड्स के कारण होती है। होता क्या है कि जब आपके मिट्टी में निमेटोड्स की संख्या काफ़ी बढ़ जाती है तो यहाँ पे जो पौधे की जड़ें होती हैं उनमें गांठ बन जाती है और फिर वो निमेटोड सारी एनर्जी ले लेते हैं, पौधे को वो एनर्जी या फूड नहीं मिलता, जिसकी वजह से पौधा सूख जाता है। साथ में फंगस की वजह से भी इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है और दूसरे बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी हो सकती है। तो जो हाइड्रोजन परॉक्साइड होती है, इसका जो फॉर्मूला है वह होता है H2O2। तो इसमें क्या होता है, ऑक्सीजन का एक अणु ज़्यादा होता है। नॉर्मली H2O मतलब पानी और O2 मतलब ऑक्सीजन। तो इसमें ऑक्सीजन का एक एटम एक्स्ट्रा मिल जाता है, जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद हो जाती है हमारे पौधों के लिए। अब इसे जब आप पानी में देते हैं तो इसमें से पानी निकल जाता है बाहर और ऑक्सीजन रिलीज होती है। दोनों ही चीज़ें बहुत अच्छा एक तरह का डिसइंफेक्शन एजेंट की तरह काम करती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं एंटीसेप्टिक डिसइंफेक्टेंट इसमें लिखा हुआ है। इसका यूज जो है हर तरह के पौधों में किया जा सकता है, सीडलिंग में किया जा सकता है। कैसे करना है चलिए उसे समझ लेते हैं। तो हाइड्रोजन परॉक्साइड का यूज दो तरह से कर सकते हैं आप। इसके लिए आपको ज़रूरत होगी इस तरह से वाटरिंग कैन की और स्प्रेयर की। तो सबसे पहली बात करते हैं कि इसे आपको पानी में घोलकर कैसे इस्तेमाल करना है। तो लगभग दो से तीन हिस्से हाइड्रोजन परॉक्साइड के और एक हिस्सा पानी आपको इस वाटरिंग कैन में ले लेना है। और जब आप इस वाटरिंग कैन में पानी और हाइड्रोजन परॉक्साइड को मिक्स कर लेंगे, फिर आपको क्या करना है, जो भी आपके नॉर्मल पौधे हैं, जैसे आप देख रहे हैं ये हमारा नींबू का पौधा है, तो नॉर्मली जैसे आप वाटरिंग करते हैं उसी तरह से आपको यह जो पानी है वो डाल देना है। इससे क्या होगा, जो आपकी मिट्टी के अंदर रूट बॉर्न डिसीज अगर किसी भी तरह की हो रही होंगी तो वो नहीं होंगी और पौधे को सेव कर देगी यह हाइड्रोजन परॉक्साइड। अगर फंगस की प्रॉब्लम है तो वह भी नहीं होगी और हमारा पौधा सूखने से बच जाएगा। तो देखिए मैंने नींबू के पौधे में ये दे दिया है। तो इस तरह से आप इसे जो है अपने सभी तरह के फलदार पौधे, सब्जियों वाले पौधे, फूलों वाले पौधों में दे सकते हैं। इसके साथ ही आप जो ये हाइड्रोजन परॉक्साइड का घोल है इसे आप अपने छोटे सीडलिंग में भी दे सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये हमारे पपाया के सीडलिंग है और देखिए ये जो है पौधा काफ़ी अच्छा नहीं लग रहा है, तो इसमें इस तरह से आप जो हाइड्रोजन परॉक्साइड का लिक्विड जो आपने बनाया है इसे आप इस तरह से अपने छोटे सीडलिंग में भी दे सकते हैं। बस ध्यान रखें कि डाइल्यूशन आपको थोड़ा ज़्यादा करना है, मतलब लगभग तीन से चार पार्ट पानी लीजिए, उसमें एक पार्ट आप हाइड्रोजन परॉक्साइड का मिला दीजिए। और आप देख सकते हैं पानी देने के बाद थोड़ा सा इस तरह से आपको दिखेगा, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपके पौधे इससे नहीं मरेंगे। तो ये तो हो गई बात हाइड्रोजन परॉक्साइड का पानी घोलकर प्लांट में देना। आप इसका एक हिस्सा हाइड्रोजन परॉक्साइड और एक हिस्सा पानी को मिलाकर जो मिट्टी होती है जिसमें पौधे नहीं लगे होते हैं उस मिट्टी में भी इसे डाल सकते हैं। और फिर हाइड्रोजन परॉक्साइड डालने के एक घंटे बाद ही आप उसमें बीज या पौधे लगा सकते हैं। तो दो तरीके हो गए। तीसरा तरीका है पौधों की पत्तियों पर हाइड्रोजन परॉक्साइड का स्प्रे करना। इसके लिए आपको क्या करना है, लगभग एक चम्मच हाइड्रोजन परॉक्साइड को एक कप पानी में घोल लीजिए, या मैं कहूँ कि 100 एम एल हाइड्रोजन परॉक्साइड को लगभग एक लीटर पानी में घोलकर स्प्रेयर इस तरह से जो स्प्रे पंप होता है इसमें भर लीजिए और फिर आपको इसका स्प्रे करना है अपने उन पौधों में जिनकी ग्रोथ रुकी हुई है या जो सही से ग्रोथ नहीं कर रहे हैं। तो आप इस तरह से सभी पूरे पौधों में, पत्तियों में स्प्रे कर दीजिए हाइड्रोजन परॉक्साइड का। इससे क्या होता है, ऑक्सीजन रिलीज होती है, पत्तियां ग्रीन हो जाएंगी। अगर आपके पौधे की ग्रोथ रुक गई है तो वो बढ़ने लगेगी और अगर किसी भी तरह के रोग इस पौधे पर आ रहे हैं तो उससे ये पौधा बच जाएगा। और आप देखेंगे 10 से 15 दिन में यहाँ से आपके पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होने लगेगी। बस इसका डाइल्यूशन का ध्यान रखें, आपको 100 एम एल तीन परसेंट हाइड्रोजन परॉक्साइड को एक लीटर पानी में घोलकर पौधों पर स्प्रे करना है।
तो इस तरह से हमने स्प्रे कर दिया। इसके अलावा और क्या आप हाइड्रोजन परॉक्साइड का इस्तेमाल कर सकते हैं? तो इसका इस्तेमाल आप अपने गार्डन में जो भी टूल्स होते हैं उनको डिसइंफेक्ट करने के लिए कर सकते हैं, साफ करने के लिए कर सकते हैं। आप जो सीडलिंग ट्रे यूज करते हैं उसको साफ करने के लिए कर सकते हैं। तो हाइड्रोजन परॉक्साइड के मल्टीपल यूजेस हैं, आप इसे गार्डन में इस्तेमाल कर सकते हैं। organic gardening में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और इसमें किसी भी तरह के केमिकल का इस्तेमाल नहीं होता है। और लास्ट में जो ये जब ये ब्रेक होती है तो पानी और ऑक्सीजन में बदल जाती है। तो ज़रूर अपने गार्डन में हाइड्रोजन परॉक्साइड का इस्तेमाल करें। ये आपको मेडिकल शॉप में मिल जाएगी बड़े ही आसानी से, सस्ती होती है, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है। ये तीन परसेंट और छः परसेंट के जो है जो इसका परसेंट वॉल्यूम है इसमें मिल जाएगी। तीन परसेंट की बहुत ही कॉमन मिल जाती है, किसी भी मेडिकल स्टोर से आप इसे ला सकते हैं और अपने गार्डन में लगे हुए पौधों पर इस्तेमाल करें। तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने जाना हाइड्रोजन परॉक्साइड का इस्तेमाल गार्डन में लगे हुए पौधों पर कैसे करें, इसका पानी में घोलकर इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है और पौधों पर स्प्रे करने के लिए हाइड्रोजन परॉक्साइड का जो है घोल कैसे बनाएं। आशा करता हूं कि आपको ये सारी जानकारी अच्छी लगी होगी, आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप पहले से हाइड्रोजन परॉक्साइड का इस्तेमाल करते हैं तो ज़रूर कमेंट्स में लिखें इससे आपको क्या फ़ायदे हुए। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.